हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपकी YouTube channel all in one T T में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ सातवें चरण शिक्षक बहाली 2023 से संबंधित। शिक्षा विभाग ने जारी की है विज्ञापन जारी करने की सूचना। कल के कैबिनेट बैठक के बाद से ये लेटर जो है आपकी आ रही है और जल्द ही आपकी सिलेबस भी है वो भी सरकार या शिक्षा विभाग के द्वारा जारी कर दिया जाएगा ताकि विज्ञप्ति निकलने से पहले सिलेबस आ जाए और बच्चे जो है अपनी तैयारियों में एकजुट हो जाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं इस सूचना को। उससे पहले जो इस चैनल पर विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन उसे प्रेस करिए ताकि सातवें चरण शिक्षक बहाली 2023 से संबंधित कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि शिक्षक नियुक्ति का इसी माह निकलेगा विज्ञापन। शिक्षकों की नियुक्ति के लिए इसी माह विज्ञापन प्रकाशित किया जा सकता है। शिक्षा विभाग के सूत्रों के अनुसार कैबिनेट की मंजूरी के बाद शिक्षकों के सभी पदों पर जिलों में आवश्यकता अनुसार बांटकर रोस्टर क्लियरेंस के लिए भेजा जाएगा। जिले से आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के बाद विज्ञापन के लिए बीपीएससी के को अधियाचना भेजी जाएगी। कैबिनेट की बैठक में एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है, जिसमें कक्षा एक से पाँच तक पचासी हजार चार सौ सतहत्तर, कक्षा छः से आठ तक सत्रह सौ पैंतालीस, कक्षा नौ से दस तक तैंतीस हजार एक सौ छियासी तथा ग्यारह से बारह तक संतावन हजार छः सौ अठारह पद शामिल है। वाणिज्य संकाय में उनतीस सौ सोलह पद, जिसमें बिजनेस स्टडीज के सर्वाधिक तेरह सौ अट्ठाईस शामिल है, का सृजन किया गया है। भाषा एवं अन्य संकाय में उन्नीस सौ चौंसठ पद का सृजन किया गया है। इसमें कंप्यूटर शिक्षक के तिरासी सौ पंचानवे, अंग्रेजी भाषा के चौंतीस सौ अड़सठ, हिंदी के तीन हजार उनहत्तर उनासी, उर्दू के सोलह सौ चौरासी, फारसी के तीन सौ पाँच, अरबी के दो सौ, एनआरबी के सात सौ पंद्रह एवं संस्कृत के दस सौ इकतीस पद है। माध्यमिक विद्यालयों के लिए सत्ताईस हजार एक सौ पच्चीस पद। कक्षा नौ से दस तक माध्यमिक विद्यालयों के लिए अंग्रेजी, हिंदी, विज्ञान, गणित व सामाजिक विज्ञान जैसे महत्वपूर्ण प्रत्येक विषय के लिए चौवन सौ पच्चीस पदों सहित कुल सत्ताईस हजार एक सौ पच्चीस पदों का सृजन किया गया है। द्वितीय भारतीय भाषा के लिए इकतीस सौ इक्यानवे पद सृजित किए गए हैं। द्वितीय भारतीय भाषा उर्दू, फारसी एवं अरबी के लिए क्रमशः इक्कीस सौ, तीन सौ और दो सौ पदों का सृजन हुआ है। माध्यमिक विद्यालयों में विशेष शिक्षक के दो सौ सत्तर पदों का सृजन किया गया है। उच्चतर माध्यमिक के लिए पैंतीस हजार छः सौ अड़तीस पद। कक्षा ग्यारह से बारह उच्चतर माध्यमिक के लिए विज्ञान संकाय के पंद्रह हजार आठ सौ नवासी पदों में सर्वाधिक जीव विज्ञान के लिए चौवन सौ इक्कीस, रसायन में सैंतालीस हजार निन्यानवे, सॉरी, चार हज़ार सात सौ निन्यानवे, गणित में छब्बीस सौ सैंतालीस एवं भौतिकी में तीन हज़ार बाईस पद का सृजन किया गया है। कला संकाय में उन्नीस हज़ार सात सौ उनचास पदों में, इतिहास में अंठावन सौ सत्तर पद, राजनीतिक शास्त्र में पाँच हज़ार तीन सौ चौवन, संगीत में दो हज़ार तैंतालीस, मनोविज्ञान में दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह, समाजशास्त्र में चौदह सौ चौंतीस, गृह विज्ञान में बारह सौ पचहत्तर, भूगोल में दस सौ तैंतीस एवं अर्थशास्त्र में पाँच सौ पंद्रह तेरह पद हैं। नौ, दस, ग्यारह, बारहवीं के लिए विषयवार रिक्तियों की हुई गणना, जिलों के आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के बाद विज्ञापन आएगा। उनतीस सौ सोलह पद पर वाणिज्य संकाय में बहाली की जाएगी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि माध्यमिक विद्यालयों के लिए और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों के लिए सीट जो है वो बारी, भारी संख्या में यहाँ पे निकलती हुई दिखाई दे रही है। किंतु एस टी जो पास अभ्यर्थी हैं, क्वालिफाई अभ्यर्थी है, इतनी संख्या में मौजूद नहीं है। तो सरकार को सबसे पहले चाहिए कि एस टी की एग्ज़ाम एक बार ले ले और उन छात्रों को भी अवसर दे शिक्षक बनने का। एग्ज़ाम लेने के बाद बहुत सारे अभ्यर्थी जो है वो क्वालिफाई कर जाएँगे और इनके लिए अवेलेबल भी हो जाएँगे ताकि बच्चे अच्छे से शिक्षा ग्रहण कर सके, किसी भी तरह की उन्हें भी किसी भी तरह की परेशानियों का सामना न करना पड़े और जितने भी अभ्यर्थी हैं उन्हें रोज़गार भी उपलब्ध हो जाएगा। तो सरकार को सबसे पहले चाहिए बीएड वाले अभ्यर्थियों के लिए एस की परीक्षा ले, उसके बाद अपना जो भी करना है, जो भी प्रोसेस है वो करे ताकि कोई भी अभ्यर्थी जो है बेरोज़गार न रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें। लेकिन एस टी एग्जाम से पहले आप लोगों को ज़रूरी है कि सरकार के समक्ष ये आप लोग अपनी बातों को प्रस्तुत करें कि बीएड वाले छात्र बड़ी संख्या में है तो उन लोगों को एक बार ये अवसर देना चाहिए। धन्यवाद।